पिछले साल के IPL में धोनी की टीम सीएसके ने जिस तरीके का प्रदर्शन किया था, उसको देखते हुए हर कोई यही कह रहा था कि भाई धोनी तो अब खत्म हो चुका है। लेकिन इस बार IPL के 16वें सीजन में धोनी का एक नया ही अवतार देखने के लिए मिल रहा है। उन्होंने बैटिंग में अपने आप को काफ़ी पीछे कर लिया है, इतना पीछे कि ज़रूरी भी नहीं है कि हर मैच में उनकी बैटिंग आ ही जाए, लेकिन विकेट के पीछे खड़े होकर अपनी कीपिंग और अपनी कप्तानी से उन्होंने जिस तरीके से सीएसके काया पलट किया है, वो साफ तौर पर उनकी इस समय टेबल के पोजीशन को देखकर समझ में आ रही। टॉप पर बैठी हुई है सीएसके आधा IPL खत्म होने के बाद। इसके अलावा रहाणे, जिनको कि किसी भी टीम ने खरीदने से मना कर दिया था, उनको साथ में लेकर IPL में जिस तरीके से उन्होंने एक बार फिर से एक खिलाड़ी को जीवन दिया है, वो बताता है कप्तान धोनी किस तरीके से अपने अनप्रिडिक्टेबल बिहेवियर से किसी को भी चौंका सकते हैं। आज हम बात करने वाले हैं IPL के आधा खत्म हुए सीजन के बारे में और बात करेंगे कि आखिर कौन किस जगह पर खड़ा हुआ है और किस तरीके से धोनी की सीएसके ने एक बार फिर से सबको चौंका दिया है। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। Indian Premier League के 16वें सीजन में लीग स्टेज के आधे मुकाबले खत्म हो चुके हैं। महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी वाली Chennai Super Kings सभी को चौंकाते हुए टॉप पर है। वहीं हैदराबाद और दिल्ली फिसड्डी टीमें साबित हुई हैं। शुरुआती मुकाबले हाई स्कोरिंग रहे, लेकिन अब छोटे टारगेट भी डिफेंड हो रहे हैं। ज़्यादातर मैचों में नतीजों के लिए आखिरी ओवर तक इंतजार करना पड़ रहा है। 3 साल बाद league home and away basis पर हो रही, लेकिन होम एडवांटेज मिलता हुआ दिख नहीं रहा। दरअसल आंकड़ों के अनुसार घरेलू मैदान पर टीमें 57% मैच गंवा कर बैठी। ज़्यादातर टीमें टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी कर रही हैं, लेकिन उन्हें 42% मैचों में ही सफलता मिल रही है। दरअसल एक साइकोलॉजी है कि भाई बाद में बैटिंग अगर हम करेंगे तो हमारे पास टारगेट होगा और टारगेट को हम अचीव कर सकेंगे। अब देखिए, टूर्नामेंट में अब तक काफ़ी सारी चीज़ें हो चुकी हैं, उन्हीं के बारे में हम लोग आज के इस वीडियो में बात कर रहे हैं। दरअसल top wicket taker, top run scorer से लेकर कौन सी टीम कहां पर बैठी हुई है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग बात करेंगे। लीग में अब तक 36 मैच हो चुके हैं, लेकिन यहाँ पर हम लोग 35 मैच की ही बात करेंगे ताकि आंकड़ा 50% लीग मैचों के बाद की तस्वीर सामने ला सके। अगर हम बात करें IPL के शुरुआती मैचों की, तो इन मैचों में साई सुदर्शन और तिलक वर्मा जैसे युवा मिडिल ऑर्डर बैटर्स सबसे ज़्यादा रन बनाकर ऑरेंज कैप जीतने की रेस में सबसे आगे थे। लेकिन आधा IPL खत्म होने के बाद ऑरेंज कैप पर पूरी तरह से ओपनिंग बैटर्स ने दबदबा बना लिया है। आरसीबी के ओपनर फाफ डुप्लेसिस 405 रन बनाने के साथ इस लिस्ट में टॉप पर बैठे हुए हैं। उनके बाद में Chennai Super Kings के डेवॉन कॉनवे, दिल्ली कैपिटल्स के कप्तान डेविड वार्नर, गुजरात टाइटंस के शुभमन गिल और आरसीबी के विराट कोहली का नाम। इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये सभी खिलाड़ी ओपनर्स हैं। इन 5 खिलाड़ियों के बाद भी Ruturaj Gaikwad, KL Rahul, Venkatesh Iyer, Glenn Maxwell, Jos Buttler और काइल मेयर्स जैसे टॉप ऑर्डर बैटर ही ऑरेंज कैप जीतने की रेस में इस समय आगे हैं। 20-20 ओवर के मैच में बड़े हिट्स और कम गेंदों पर ज़्यादा रन बनाने वाले सबसे ज़्यादा खिलाड़ी इंपॉर्टेंट माने जाते हैं। खास बात यह है कि टूर्नामेंट में अब तक सबसे ज़्यादा स्ट्राइक रेट वाले प्लेयर्स में भारतीयों का ही दबदबा है। सीएसके के Ajinkya Rahane ने तो सबको चौंका दिया है, उन्होंने 199 के स्ट्राइक रेट से अब तक रन बनाए। तो वहीं KKR के शार्दुल ठाकुर, सीएसके के महेंद्र सिंह धोनी और राजस्थान रॉयल्स के ध्रुव जुरेल भी इस लिस्ट में शामिल हैं। इन सभी का स्ट्राइक रेट 188 से ज़्यादा है। आरसीबी के ग्लेन मैक्सवेल 188 के स्ट्राइक रेट के साथ में इस लिस्ट में चौथे नंबर पर हैं। हालांकि छक्के मारने की लिस्ट में वो अपनी टीम के कप्तान डुप्लेसिस के बाद दूसरे नंबर पर है। डुप्लेसिस ने 25 और मैक्सवेल ने अब तक 23 छक्के जमाए।
इतना ही नहीं, मैक्सवेल हर छठी बॉल पर एक छक्का लगा रहे हैं। लखनऊ के निकोलस पूरन ने अब तक कुल 15 छक्के जमाए, लेकिन वो भी लगभग हर छठी बॉल पर एक सिक्स लगा रहे हैं। कम गेंदों में छक्के लगाने वाले मैक्सवेल, पूरन, शिमरन हेटमायर और रिंकू सिंह जैसे प्लेयर्स इन दिनों IPL में अपने दम पर मैच जितवा रहे हैं। IPL के 16वें सीजन की पहली सेंचुरी सनराइजर्स हैदराबाद के सबसे महंगे खिलाड़ी रहे हैरी ब्रुक्स ने जमाई। उन्होंने Kolkata Knight Riders के खिलाफ ईडन गार्डन मैदान पर 55 बॉलों में 100 रन की not out पारी खेली थी। उनके अलावा KKR के वेंकटेश अय्यर ही इस सीजन में शतक लगा सके। अय्यर ने मुंबई इंडियंस के खिलाफ मुंबई में 51 बॉलों में 104 रनों की शानदार पारी खेली थी। इन दो प्लेयर्स के अलावा इस सीजन में कोई भी खिलाड़ी अब तक शतक जमा नहीं सका है। वहीं अगर हम बात करें शिखर धवन और ऋतुराज गायकवाड़ की, तो ये शतक के करीब जरूर पहुंचे, लेकिन ये उसको सेंचुरी में कन्वर्ट नहीं कर पाए। टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा विकेट लेकर पर्पल कैप जीतने की रेस में गुजरात टाइटंस के राशिद खान इस समय टॉप पर हैं। उनके 7 मैचों में 14 विकेट हैं। उन्हीं के नाम सीजन की एकमात्र हैट्रिक भी है। उन्होंने Kolkata Knight Riders के खिलाफ ये कारनामा किया था। राशिद के अलावा पर्पल कैप की लिस्ट में भारतीय खिलाड़ियों का दबदबा बना हुआ है। टॉप 10 में 8 भारतीय हैं। इनमें आरसीबी के मोहम्मद सिराज और पंजाब किंग्स के अर्शदीप सिंह के नाम 13-13 विकेट हैं। लखनऊ के मार्क वुड 11 विकेट के साथ पर्पल कैप के टॉप 10 खिलाड़ियों की लिस्ट में शामिल हैं। वहीं T20 match में एक बॉलर के रूप में विकेट लेने के साथ डॉट गेंद, मिड इन ओवर्स और पावर प्ले में विकेट लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी माना जाता है। डॉट बॉल से बैटर्स पर दबाव आ जाता है और वो बड़ा शॉट खेलने की कोशिश में कई बार अपना विकेट गंवा देते हैं। IPL के सीजन में सबसे ज़्यादा डॉट बॉल फेंकने के मामले में टॉप 5 खिलाड़ियों में पेसर्स ही आगे हैं। 79 डॉट बॉल के साथ आरसीबी के सिराज पहले, 88 डॉट बॉल के साथ में जीटी के मोहम्मद शमी दूसरे पर हैं। वहीं पावर प्ले के दौरान सबसे ज़्यादा विकेट लेने के मामले में आरसीबी के मोहम्मद सिराज इस समय राजस्थान रॉयल्स के ट्रेंट बोल्ट के साथ टॉप पर हैं। दोनों ने अब तक शुरुआती 6 ओवरों में 7-7 विकेट लिए हैं। टूर्नामेंट के एक मैच में सबसे ज़्यादा विकेट की अगर हम बात करें तो लखनऊ सुपर जायंट्स के मार्क वुड टॉप पर हैं। वो टूर्नामेंट के एकमात्र खिलाड़ी हैं जिन्होंने एक मैच में 5 विकेट लिए हैं। उनके बाद 7 खिलाड़ियों ने मैच में 4 विकेट लिए हैं, लेकिन कोई भी खिलाड़ी 5 विकेट के आंकड़े को पार नहीं कर सका। वहीं अगर हम बेस्ट बॉलिंग फिगर वाले टॉप 5 खिलाड़ियों की बात करें तो इनमें वुड और सिराज के अलावा 3 स्पिनर्स का ही नाम है। Chennai Super Kings ने शुरुआती 4 में से 2 मैच गंवाए थे, लेकिन एक मैच तो वो अपने होम ग्राउंड पर भी हार गए थे। इसके अलावा लेकिन अपने पिछले 3 मैचों में टीम ने जबरदस्त वापसी करते हुए सभी मैच जीते हैं। सीएसके का मौजूदा फॉर्म बाकी टीमों में सबसे बेहतर है और टीम 7 मैचों में 5 जीत के बाद 10 अंकों के साथ पॉइंट्स टेबल में टॉप पर है। गुजरात टाइटंस भी 10 पॉइंट्स के साथ में दूसरे नंबर पर है, लेकिन उन्हें अपने ही होम ग्राउंड पर कुछ करीबी मुकाबलों में हार झेलनी पड़ी। इनके अलावा बेंगलुरु, दिल्ली और पंजाब ने शुरुआती मैच हारने के बाद पिछले कुछ मैचों में जीत के साथ वापसी करी, लेकिन सनराइजर्स हैदराबाद, डीसी और KKR अब तक सीजन की सबसे फिसड्डी टीमों में शामिल है। सनराइजर्स हैदराबाद जहां ने पिछले 3 तो वहीं KKR ने पिछले 4 मुकाबले गंवाए थे। हालांकि KKR कल बेंगलुरु से हुए अपने मैच को जीत चुकी, लेकिन ये दोनों ही टीमें 4 और 6 पॉइंट्स के साथ में टेबल के निचले पायदानों पर ही हैं।
IPL का ये सीज़न काफ़ी ज़्यादा हाई स्कोरिंग भी रहा है। 35 मैचों की 70 पारियों में 16 बार 200 से भी ज़्यादा रन बन चुके हैं। CSK के नाम टूर्नामेंट का सबसे बड़ा स्कोर है। उन्होंने KKR के खिलाफ 235 रनों का स्कोर खड़ा किया था। CSK ने ही अब तक 3 बार 200 से ज़्यादा रन बनाए और तीनों ही बार उन्हें जीत मिली है। लखनऊ सुपर जायंट्स और Kolkata Knight Riders भी अब तक 200 से ज़्यादा रन का टारगेट सफलतापूर्वक चेज कर चुके हैं। वहीं LSG ने बेंगलुरु और KKR ने गुजरात के खिलाफ ये कारनामा किया था। 10 टीमें मिलकर 1007 चौके और 531 छक्के भी लगा चुकी हैं। IPL में आमतौर पर टॉस जीतने वाली ज़्यादातर टीमें बॉलिंग करना पसंद करती हैं। इस बार भी 35 मैचों में टॉस जीतने वाली टीमों ने 31 बार चेज करना पसंद किया है। हालांकि इससे मैच में नतीजों पर ज़्यादा फर्क पड़ा नहीं है, क्योंकि 35 में से 57% मैच पहले बैटिंग करने वाली टीम ने ही जीते। चेज करने वाली टीमों को 15 मैचों में ही सफलता मिल पाई है, जो कि एक बहुत ही कम नंबर है मैं कहूँ तो। वहीं IPL में हाई स्कोरिंग मैचों के साथ कई रोमांचक मैच भी देखने को मिले, जो आखिरी ओवर तक गए। KKR के रिंकू सिंह ने आखिरी 5 बॉलों में 5 छक्के लगाकर KKR को जिताया था, तो वहीं LSG की टीम आखिरी 36 गेंदों पर 8 विकेट बाकी रहने के बाद भी 31 रन नहीं बना सकी थी। सीजन में अब तक 11 बार टीमों ने 15 से भी कम रनों के अंतर से मैच गंवाए हैं। इनमें 7 बार जीत का अंतर 9 रन से भी कम रहा। चेज करते हुए 8 बार टीमों ने आखिरी ओवर में जीत दर्ज करी। वहीं 3 मैच तो आखिरी बॉल पर खत्म हुए, यानी कि 35 में से 19 मैच बेहद रोमांचक रहे, जिन्होंने आखिरी ओवर तक दर्शकों को बांध के रखा। IPL का 16वां सीजन काफी लंबे समय के बाद होम और अवे कॉन्सेप्ट पर खेला जा रहा है, जो कि लोगों को काफी पसंद हुआ करता था, और इसीलिए इस बार के IPL में आपको ज़्यादा भीड़ भी देखने के लिए मिलेगी। आधा IPL खत्म हो चुका है, आधा बचा है। CSK top पर है। ऐसे में देखना होगा कि एक बार फिर से वही जुमला आएगा क्या कि भैया बाकी टीमें तो खेलती ही इसलिए हैं कि वो फाइनल CSK के साथ खेल सकें, या इस बार कोई और टीम फाइनल खेलेगी। आपको क्या लगता है कमेंट करके जरूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।